हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class twelfth physics का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है गाँस का प्रमेय। तो गाँस के प्रमेय का अनुप्रयोग हम इस वीडियो में देखेंगे। तो याद रखेंगे गाँस के प्रमेय का तीन अनुप्रयोग होते हैं। तो तीनों अनुप्रयोग को हम एक ही वीडियो में इस वीडियो में देखेंगे और बहुत ही आसानी से आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो हमें पढ़ना है सबसे पहले गाँस के प्रमेय का प्रथम अनुप्रयोग। तो प्रथम अनुप्रयोग पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, जिस विद्यार्थी को मतलब जो डेरिवेशन होता है वो समझ में नहीं आता है, उसको समझ ही में नहीं आता है डेरिवेशन कैसे होता है, उनको लिए मैं कहना चाहूँगा यहाँ पे बेसिक बेसिक बातें आपको बताई जाएंगी कैसे आपको करना है। तो आप ध्यानपूर्वक यहाँ पे देखकर समझिएगा, तीनों अनुप्रयोग आपको बहुत ही ईजी वे में समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहला अनुप्रयोग होता है, देख लीजिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा पहला अनुप्रयोग बता दूँ। तो पहला अनुप्रयोग होता है क्या, एक सरल रेखीय चालक पर। ठीक है, ऐसे मैं थोड़ा सा आपको बता दे रहा हूँ। सबसे पहला होता है एक सरल रेखीय चालक पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, दूसरा होता है एक आयताकार चालक पे, ठीक है ठीक है, और तीसरा होता है एक गोले पर क्या करना है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। तो ये प्रथम अनुप्रयोग है, ये द्वितीय अनुप्रयोग है और तीसरा। तो इन तीनों अनुप्रयोगों पर हम गणना करेंगे कि एक आयताकार जो क्या है, एक अनंत लंबाई की चालक तार है, इस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, ठीक है, और एक आयताकार यदि चालक है अनंत लंबाई का, तो इस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, यदि एक गोला है तो इस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी। तो इसमें हम तीनों अनुप्रयोग के बारे में समझेंगे और बहुत ही आसानी से आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले यदि हम बात करते हैं एक सरल रेखीय चालक पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करेंगे, ठीक है। तो इसको मैं मिटका दे रहा हूं। अब हम पहले अनुप्रयोग पे बढ़ते हैं। तो हमें देखना है, पहला अनुप्रयोग है सरल रेखीय चालक पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। सरल रेखीय चालक पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की हम गणना करेंगे। याद रखेंगे अलग अलग बुक में अलग अलग तरीके से हेडिंग दिया गया है, तो उससे आपको कोई दिक्कत नहीं है। आपको केवल ये ध्यान रखना है कि सरल रेखीय चालक पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। तो यहाँ पे मैं फिगर बनाता हूँ। तो सबसे पहले यदि हम अनंत लंबाई का एक सरल रेखीय चालक लेते हैं, एक हमने मान लिया कि ये हमने कोई चालक ले लिया जिसकी लंबाई है, जिसकी क्या है, एक चालक है जो क्या है, एल है, ठीक है। तो जब इस पर हम जब इस पर हम प्लस क्यू आवेश देते हैं, इस पर हम प्लस क्यू आवेश देते हैं, ठीक है, तो जब हम किसी चालक के चा, आ, आ, मतलब ये कोई चालक है, इस पर जब हम आवेश देंगे तो इसके चारों ओर क्या होगा, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा, ठीक है, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। तो मान लेते हैं इसके विद्युत क्षेत्र, इस चालक के चारों ओर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, तो इस विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर हम मान लेते हैं ये कोई पॉइंट्स है और इसी पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो हम क्या कर लेंगे, एक हम बेलन की ऐसे हम कल्पना करेंगे, ऐसे हम एक क्या करेंगे, बेलन की कल्पना करेंगे। अब बहुत से पॉइंट इसमें आते हैं कि भैया आपने बेलन ही क्यों लिया, ठीक है, तो वो भी हम बताएंगे। सबसे पहले एक हमने बेलन की यहाँ पे कल्पना कर लिया, ठीक है, जिसकी लंबाई है, याद रखेंगे, जिसकी सबसे पहले यदि हम त्रिज्या पे बात करें तो इसकी त्रिज्या है आर, ठीक है, बेलन की त्रिज्या है आर, और इस बेलन की लंबाई है कितनी, एल है, ठीक है। और इस पर जब हम आवेश दिए हैं तो इसका आवेश घनत्व है लेमडा। तो इस बात को, इतनी बात अगर आप समझ गए हैं तो भैया डेरिवेशन बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो यहाँ से इस पर फोकस कीजिए। सबसे पहले हमने क्या बताया कि अनंत लंबाई का एक हमने चालक लिया, ठीक है, जो एल है, ठीक है, और उसके बाद हमने क्या लिया, इस पर जब हमने आवेश दिया और इसका आवेश घनत्व लेमडा है, तो आवेश के विद्युत क्षेत्र के किसी पॉइंट्स पे हमें क्या करना है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है, ठीक है। तो इतने बातों को आपको फिगर बनाना है, उसके बाद इतनी बातों को आपको एक्सप्लेन करना है, अपने शब्दों में इसे बताना है। कोई जरूरी नहीं कि जैसे बुक में लिखा हुआ है वैसे ही आपको बोलना है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, आपको अपने शब्दों में लिखना है, ठीक है। क्या बोलेंगे कि अनंत लंबाई का एक चालक तार एल है, ठीक है, इसके बाद इस पर प्लस क्यू आवेश उपस्थित है, इसका आवेश घनत्व लेमडा है तथा एक बेलन की त्रिज्या आर है तथा बेलन की लंबाई एल है, तो बेलन की त्रिज्या आर के किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई है। इतना अपने शब्दों में बोल देना है, जरूरी नहीं कि मैंने जो कहा वही आपने आप लिखें, आपने जो इस फिगर से समझा है वही आपको एक्सप्लेन करना होता है, लगभग चार या पांच लाइन में, ठीक है, बहुत हो जाएगा उतना, ठीक है। उसके बाद आपको ये फिगर बनाना है। अब आते हैं हम इसकी गणना पे, ठीक है। तो अगर हम इसकी गणना करते हैं तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा चार्ट ऐसे कर दूँ कि दिक्कत नहीं होगी, ऐसे, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हम सबसे पहले यदि हम इसकी गणना करते हैं तो इसका मैं कुछ वर्किंग स्टेप बता दे रहा हूँ कि इस तरीके से ही हम गणना करेंगे। जैसे कि आपको पता होगा कि इसके बाद हम ये गणना करेंगे, इसके बाद हम ये ज्ञात करना है, ठीक है, और उसके बाद ये प्रूफ हो जाएगा। सबसे पहले हम इस पर ज्ञात करेंगे कि चालक पर कुल आवेश कितने होते हैं। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, यहाँ पे इस कलर से लिख रहा हूँ। सबसे पहले हमें क्या ज्ञात करना है, आवेश, ठीक है। तो आवेश का फॉर्मूला होता है आवेश घनत्व गुणे क्या होता है, यदि यदि इसमें चालक की लंबाई है तो हम लंबाई से गुणा करेंगे। यदि कोई आयताकार होगा चालक तो उसमें क्या होगा, आयताकार में लंबाई और चौड़ाई दोनों ही होते हैं, तो वहां पे हम क्षेत्रफल से क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। और यदि कोई गोला हो तो उसे आयतन से, ठीक है, जिसमें आयतन होगा उसमें आयतन से गुणा कर देंगे। तो जैसा होगा वैसे ही हम गुणा कर देंगे। इसमें क्या है, चालक तार की लंबाई है तो आवेश घनत्व गुणा हम लंबाई के क्या करेंगे, गुणा कराएंगे। तो आवेश घनत्व का फॉर्म आवेश का फॉर्मूला होता है आवेश घनत्व गुणे लंबाई, ठीक है। तो ये सबसे पहले याद रखना है। इसके बाद जब यहाँ से हम इस संकेतिक रूप में लिखते रहे Q equal to lambda into क्या हो जाएगा, लंबाई है तो लंबाई, यहाँ से हम सबसे पहले आवेश हम ज्ञात करेंगे। दूसरा में हमें आता है, दूसरे में हमें ज्ञात करना है विद्युत फ्लक्स, कुल विद्युत फ्लक्स हमें ज्ञात करना है।
ठीक है, जिसे हमने फाई से प्रदर्शित करते हैं। तो याद रखेंगे फाई इक्वल टू होता है E D S cos theta. ये तो अब हम क्या करेंगे, फाई ई का हमने ज्ञात कर लिया। उसके बाद जब हम ये दोनों ज्ञात कर लेंगे, सबसे पहले आवेश, उसके बाद विद्युत फ्लक्स, तीसरे में हम गॉस के प्रमेय का अनुप्रयोग लिखेंगे, जो गास के प्रमेय से हमने निकाला था सूत्र। गास का प्रमेय में हमने सूत्र पढ़ा था, क्या पढ़ा था हमने भैया, हमने पढ़ा था phi E equal to Q by epsilon naught, मतलब किसी बंद पृष्ठ से निकलने वाले कुल आवेश उस पृष्ठ पर उपस्थित, सॉरी किसी बंद पृष्ठ से निकलने वाले कुल फ्लक्सों की संख्या उस पृष्ठ पर उपस्थित कुल आवेश का वन अपान एप्सिलॉन गुना होता है। यही ना हमने पढ़ा था गॉस के प्रमेय में। तो अब यहाँ से ध्यान दीजिएगा, इसमें यहाँ से जो ये फाई ई का मान, फाई ई का मान यहाँ पे पुटअप कर देंगे, मतलब इसका मान हम यहाँ से पुटअप करेंगे और इस क्यू का मान हमें यहाँ पे पुटअप कर देंगे, समझिएगा। तो यदि हम यहाँ से फाई ई का मान हम पुटअप करते हैं तो क्या मिल गया, E D S cos theta मिल गया, और यहाँ से Q by lambda by epsilon naught हमने पुटअप किया और ये एप्सिलॉन not है। तो भैया अब हमें क्या ज्ञात करना है, हम जानते हैं कि सरल रेखीय चालक पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। और ये ई क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ही है ना, तो इसको इधर रहने देंगे और इस सभी को हम इधर भेज देंगे, तो भैया विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना हो जाएगी और यही तो गणना करना है। तो आपको ये वर्किंग स्टेप याद रखना है, सबसे पहले आवेश, उसके बाद विद्युत फ्लक्स, उसके बाद गॉस के प्रमेय में हम इन दोनों मानों को पुटअप कर देंगे, हमें गणना हो जाएगी। और तीनों अनुप्रयोग में यही स्टेप का पालन हमें करना है। तो इस स्टेप को आप अपने नोट्स में लिख लीजिए, सबसे पहले इसको लिख लीजिए, ठीक है। यदि इसको समझना है ना तो इसको लिख लीजिए, और जैसे जैसे आपको वर्किंग ये किया जाएगा, वर्क किया जाएगा, तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले इसको लिख लीजिए। तो आशा करते हैं आपने लिख लिया होगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अब मैं आपको आगे बढ़ता हूं, अब हम गणना करते हैं। अब हम गणना करेंगे। सबसे पहले थोड़ी सी आप धैर्य रखेंगे, आपको मैं विश्वास दिलाता हूं याद हो जाएगा, आपको यहीं से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करना है, यहाँ पे अगर गणना करें तो सबसे पहले हमें सबसे पहले हमें क्या करना है कि चालक पर कुल आवेश। तो यहाँ पे हम लिखेंगे चालक पर कुल आवेश, ठीक है, मतलब अनंत लंबाई वाले चालक पर कुल आवेश कितने हैं। तो आवेश बराबर क्या हमने बताया था, आवेश इक्वल टू होता है आवेश घनत्व गुणे, यहाँ पे लंबाई है, चालक की लंबाई है एल, तो आवेश घनत्व गुणे लंबाई कर दिया, तो ये हो गया सबसे पहला। ऐसे हम समीकरण फर्स्ट मान लेंगे, ये हमने समीकरण फर्स्ट मान लिया। उसके बाद आता है कि अब हमें क्या करना है, विद्युत फ्लक्स, मतलब फ्लक्सों की संख्या हमें ज्ञात करनी है। तो अब हम लिखेंगे तब दूसरे में हमें ज्ञात करना है दूसरे में हमें ज्ञात करना है विद्युत फ्लक्स। तो यहाँ पे थोड़ी सी आप बात ध्यान देंगे ये बात कि ये देखिए, ये जो बेलन है, बेलन ही हमने क्यों लिया ये हमने बताया था ना। तो बेलन इसलिए लिया क्योंकि जो क्या होता है सरल रेखीय चालक पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है ये हमें ज्ञात करना है बंद पृष्ठ पे, बंद पृष्ठ, क्योंकि गॉस का जो प्रमेय है वो बंद पृष्ठ के लिए लागू होता है। तो जो बेलन होता है वो बंद होता है, इसलिए हमने लिया। तो आप कह सकते हैं भैया बेलन ही क्यों लिया, गोलाकार भी तो ले सकते थे ना, वो भी तो बंद होता है। तो भैया ये इसमें ये है कि इसको अगर हम बेलन को काटें तो इसका प्रत्येक भाग एक सामान्य होगा, ठीक है। इसको अगर हम ऐसे ऐसे काटते हैं ऐसे ऐसे, तो क्या होगा, एक सामान्य ही होगा। तो इसमें तीन पृष्ठ होते हैं, कौन सा, एक एस वन पृष्ठ ये वाला, ध्यान दीजिएगा, एक एस वन पृष्ठ ये हो गया, और एक ये भी पृष्ठ हो गया जिसे हम एस टू पृष्ठ कहते हैं, और ये वाला तीसरा एस थ्री पृष्ठ। मतलब बेलन में तीन पृष्ठ होते हैं। जैसे ये मान ले अगर बेलन है तो एक ऊपर वाला पृष्ठ, एक नीचे वाला पृष्ठ, और ये क्या है, एक गोले वाला जो है अंदर का, ये जो ये तीन पृष्ठ हो गए ना। तो तीन पृष्ठ में ये ये दोनों नीचे वाले क्या है, समतल है, ऊपर नीचे वाले, और ये क्या है, वक्र है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, एस वन क्या है, समतल पृष्ठ है, एस टू क्या है, समतल पृष्ठ, और ये क्या है, वक्र पृष्ठ है, है कि नहीं। तो हम लिखेंगे हम लिखेंगे तब हम लिखेंगे कि अगर तब जाकर हम एस वन पृष्ठ से निकलने वाले कुल फ्लक्स निकालेंगे, एस टू पर कुल फ्लक्स निकालेंगे और एस थ्री पर। जब तीनों पृष्ठों पर हम कुल फ्लक्स, जब फ्लक्सों की संख्या निकाल लेंगे तो इन तीनों फ्लक्सों को जोड़ देंगे तो हमें कुल फ्लक्स निकल जाएंगे, कुल विद्युत फ्लक्सों की संख्या निकल जाएगी, ठीक है। हमें विद्युत फ्लक्स चाहिए तो हम लिखते हैं एस वन पृष्ठ से निकलने वाली कुल विद्युत फ्लक्स, ठीक है, इतना बात अब लिख लेंगे। तो हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, कुल विद्युत फ्लक्स फाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, फाई ई वन कर दे रहे हैं क्योंकि एस वन के लिए निकाल रहे हैं, तो phi E one equal to हो जाएगा E D S cos theta. ये हम सूत्र से जानते हैं, E D S cos theta होता है। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे E D S cos theta यहाँ पे लिख दिए। अब फाई ई इक्वल टू, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये तो ई हो गया और ये डी एस है और कॉस और थीटा का मान यहाँ पे क्या होगा, तो याद रखेंगे ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा इस ओर है और ये जो पृष्ठ है ये क्या है, इस पृष्ठ की दिशा भी, जो ये डी एस पृष्ठ है, मान लेते हैं ये जो पृष्ठ है ये क्या है, एस वन पृष्ठ मतलब डी एस पृष्ठ, छोटा सा भाग है ना, तो हम एस वन भी यहाँ पे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या होगा, जो डी एस है इसकी दिशा भी इसी ओर है, मतलब यदि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और पृष्ठ की दिशा यदि समांतर हो, ठीक है, मतलब ये दोनों अगर समांतर हो तो ये क्या होता है, यहाँ पर नब्बे डिग्री का कोण बनता है। समझिएगा, यदि पृष्ठ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के समांतर हो। यदि समांतर होगा तो वहां पे नब्बे डिग्री का कोण बनेगा, और यदि पृष्ठ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का लंबवत होगा तो वहां पे जीरो डिग्री का कोण बनेगा। जस्ट अपोजिट होता है, जहां लंबवत वहां पे जीरो और जहां पे समांतर वहां पे शून्य। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, समांतर है ना, तो यहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। ठीक है, तो नब्बे कॉस नब्बे इक्वल टू क्या होता है, शून्य होता है ना, तो यहाँ पे phi E one equal to क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो ये हमने निकाल दिया किसके लिए, सबसे पहले एस वन पृष्ठ के लिए निकाल दिया। अब वैसे ही एस टू पृष्ठ के लिए हम निकालेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे लिखते हैं एस टू पृष्ठ से निकलने वाले कुल विद्युत फ्लक्स, आप लिख लेंगे कुल विद्युत फ्लक्स। अब यहाँ पे हम क्या लिख दे रहे हैं, phi E two equal to होता है E D S cos theta. अब यहाँ से हम जानते हैं कि यहाँ पे भी क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, जो पृष्ठ है उसके समांतर है, तो यहाँ पे भी cos theta equal to zero ही होना हो जाएगा। तो यहाँ पे जीरो अगर इसमें गुणा कराएगा तो पूरा जीरो हो जाएगा, तो ये भी phi E two equal to zero, क्योंकि cos theta equal to zero है। जब कॉस अगर हम इसका मान थीटा के जगह पर नाइन्टी रखते हैं, ठीक है, तो नाइन्टी इक्वल टू जीरो होता है, तो क्या हो जाए, जीरो का गुणा होगा तो ये सब जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो हमने पहले पृष्ठ के लिए निकाल लिया, द्वितीय पृष्ठ के लिए निकाल लिया, अब हम देखते हैं एस थ्री पृष्ठ के लिए। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे लिखते हैं एस थ्री पृष्ठ से निकलने वाले कुल फ्लक्स। ठीक है, निकलने वाले कुल फ्लक्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, phi E three equal to E D S cos theta, E D S cos theta लिख दिया है। अब यहाँ पे थोड़ी सी आपको बात ध्यान देनी है, यहाँ पे थोड़ी सी आपको बात ध्यान देनी है ई, और यहाँ से थोड़ी सी बात ध्यान देनी है, ये दोनों तो समतल था, ये क्या था, ये समतल था, और ये भी क्या था, समतल था, परंतु ये वक्र है, वक्र है कि नहीं, दिख रहे हैं, ये वक्र के आकार का है। तो यहाँ पे वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, यहाँ पे वक्र का हमने तो हमें क्या रखना पड़ेगा, मान रखना पड़ेगा। समतल का तो हमने रख दिया, क्योंकि अगर समतल का रखते भी तो क्या होता है, नाइन्टी इक्वल टू जीरो हो जाता, ठीक है, गुणा होता तो जीरो ही हो जाता। परंतु यहाँ पे यहाँ पे एस थ्री है ना, एस थ्री मतलब डी एस भी लिख सकते हैं, तो अब हमें इसका मान रखना पड़ेगा एस थ्री का। तो एस थ्री का मतलब गोल जो ये क्या है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है उसका मान, क्योंकि ये बेलन है तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, याद रखेंगे two pi R L होता है। तो हमने बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल रख दिया मान, और ये कॉस थीटा यहाँ पे देखेंगे तो ये पृष्ठ क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लंबवत है, ये देख रहे हैं ये लंबवत है पृष्ठ, तो जो लंबवत होता है वो क्या हो जाएगा, समांतर हो, वहाँ पे थीटा का मान जीरो लेंगे ना, तो वहाँ पे यहाँ पे थीटा का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। और कॉस शून्य इक्वल टू होता है क्या, शून्य, कॉस शून्य इक्वल टू वन होता है, ठीक है, कॉस शून्य इक्वल टू वन, तो हम यहाँ पे वन रख देते हैं, तो E into two pi R L into one, तो वन का अगर हम गुणा कराते हैं तो वन ही हो जाएगा ना, तो ये हमें मिल गया तीनों का विद्युत फ्लक्स। तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी बात आपको ध्यान देनी है। सबसे पहले यहाँ पे हमने क्या किया, हमने एस वन पृष्ठ के लिए कुल विद्युत फ्लक्स निकाले और नाइन्टी है, ठीक है, यहाँ पे पृष्ठ क्या होता है, यहाँ पे थीटा इक्वल टू नाइन्टी तो जीरो हो गया। यहाँ पे भी कॉस टू के लिए भी थीटा इक्वल टू जीरो होता है तो यहाँ पे भी जीरो हो गया। परंतु जो कॉस थ्री होता है, जो क्या है एस थ्री, यहाँ पे पृष्ठ के क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है, थीटा इक्वल टू शून्य, तो कॉस थीटा कॉस शून्य इक्वल टू क्या होता है, वन होता है, तो वन का अगर गुणा होगा तो इतना ही हो जाएगा। और यहाँ पे एस थ्री के लिए हमने क्या लिया है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल टू पाई आर एल सूत्र होता है, तो ये हमने पुटअप कर दिया। अब हमने तीनों पृष्ठों के लिए हमने क्या निकाल दिया है, विद्युत फ्लक्स निकाल दिया है। तो अब हम तीनों पृष्ठों का विद्युत flux S one, S two, S three, इन तीनों विद्युत फ्लक्सों को हम जोड़ेंगे तो इस पर पूरे पर क्या निकल जाएगा, कुल विद्युत फ्लक्सों की संख्या निकल जाएगी। तो हम इसे लिखते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे कुल विद्युत फ्लक्स, ठीक है, कुल विद्युत फ्लक्स फाई इक्वल टू हम क्या लिखेंगे, phi E one plus phi E two plus phi E three, हम ऐसे ही नहीं लिखेंगे। तो अब यहाँ पे थोड़ी सी ध्यान देंगे, phi E equal to phi E one का मान क्या है, शून्य है तो शून्य, फाई ई टू का मान भी शून्य है, और फाई ई थ्री का मान क्या है, E into two pi R L, तो हम लिखेंगे E into two pi R L है, तो ये हमने लिख दिया। अब यहाँ पे हम जोड़ देते हैं तो फाई ई इक्वल टू क्या निकल जाता है, E into two pi R L, तो ये हमें मिल गया, क्या निकल गया, ये हमें मिल गया कुल विद्युत फ्लक्स। मतलब एक चालक तार है जो बेलनाकार है, तो इस पर कुल विद्युत फ्लक्स कितने हैं, तो ये है, ठीक है। तो इसको हमने समीकरण दो मान लिया, समीकरण फर्स्ट इसे माना था और समीकरण सेकेंड। तो सबसे पहले हमने आपको वर्किंग स्टेप में बताया था कुल आवेश निकालना है, उसके बाद कुल विद्युत फ्लक्स निकालना है और उसके बाद गॉस के प्रमेय में इसको पुट करना है। तब हम लिखेंगे, तब हमारा तीसरा आएगा गास के प्रमेय से, ठीक है। तो हम जानते हैं फाई ई इक्वल टू क्या होता है, क्यू बाई एप्सिलॉन not होता है, ठीक है। तो अब फाई ई का मान हम यहाँ से पुटअप करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, E into two pi R L, और यहाँ पे क्यू का मान कहाँ से, यहाँ से पुटअप करेंगे, क्या होता है लेमडा इंटू एल हो गया, और एप्सिलॉन not है तो एप्सिलॉन not हमने रख दिया यहाँ पे। अब आपको थोड़ी सी बात आपको ध्यान देना है, यहाँ पे क्या ध्यान देना है, ये जो एल है यहाँ पे और ये एल है, तो ये दोनों गुणा में है तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, कैंसिल हो गए ना। उसके बाद यहाँ पे क्या बचा, टू पाई are बचा, ठीक है, और ये गुणा में है तो इसको हम इधर भेज देते हैं, ठीक है, ई को यहीं पे छोड़ देते हैं। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, ई is equal to, यहाँ पे कट गया तो लेमडा बचा, और यहाँ पे ये टू पाई are इधर आ गया तो क्या बचा, two pi r into epsilon naught, ये बचा कि नहीं बचा। तो यही आपका जो निकला ये क्या है, कुल ये क्या है, मतलब एक सरल रेखीय चालक पर गॉस के प्रमेय का प्रथम अनुप्रयोग है, मतलब एक सरल रेखीय चालक पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इतनी होती है, ठीक है। यदि हम इसको थोड़ी सी अगर सीक्वेंस में करें तो आप यहाँ से प्रूफ लिख सकते हैं, यहाँ तक करेंगे तो बहुत ही है, ठीक है। अगर थोड़ा सा हम करें तो दोनों पक्षों में हम दो से गुणा करा देते हैं, तो इससे क्या फायदा मिलता है, यदि हम दोनों ऊपर नीचे दो से गुणा कराएंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, two four pi epsilon naught into lambda by r square r, ये हो जाएगा, ये इतना हो जाएगा कि नहीं, दो नीचे से इसमें गुणा कराएगा तो दो दूना चार हो जाएगा, तो फोर पाई are यहाँ पे हमने लिख दिया है, और जो ये फोर पाई एप्सिलॉन not लिख दिया, आर को हमने इधर भेज दिया और लेमडा को भी इधर भेज दिया, तो यहाँ पे टू लेमडा हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमें मिल गया। ऐसे हमने क्यों किया, क्योंकि इतना का मान जानते हैं one upon four pi epsilon naught का मान होता है nine into ten to the power nine, तो ये इतना का मान रख देंगे और लेमडा और आर का मान अगर आपको दिया जाएगा तो आप विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना कर देंगे। तो आप यहाँ तक कीजिए, यहाँ तक बात दोनों एक ही है, ठीक है। आपको बस इतना न्यूमेरिकल के लिए आपको पता होना चाहिए, तो इसको भी आपको याद रखना है। तो आशा करते हैं सबसे पहला आपको समझ में आ गया होगा कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एक सरल रेखीय चालक पर क्या होती है। तो ये प्रथम अनुप्रयोग है। सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम बात करेंगे। तो आशा करते हैं आपने अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो यही कहेंगे, अब आते हैं हम दूसरे अनुप्रयोग पे अपने। तो यही कहेंगे अभी तक आपने मतलब बहुत ही पेशेंस के साथ जो भी व्यक्ति अभी तक रुके हुए हैं और जो भी अभी तक पेशेंस से अपने ध्यान से सुना होगा तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। क्या हमने ज्ञात किया, सबसे पहले हमने कुल क्या निकाला, कुल आवेश निकाला, और उसके बाद हमने कहा था कि कुल विद्युत फ्लक्स निकालना है तो S one, S two, S three तीनों पृष्ठ का निकाल कर हमने कुल विद्युत फ्लक्स निकाल लिया और इनका दोनों का मान हमने गॉस के प्रमेय में पुट कर दिया है। अब बाकी तो सॉल्व हो ही गया है ना, तो केवल आपको इतनी बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो अब आते हैं हम दूसरे पॉइंट पे। इतना तो जरूर आपके लिए बनता है कि अगर आप वहाँ से यहाँ तक अभी देखते हुए आए हैं तो थोड़ी बहुत आपके पास पेशेंस तो बहुत ही है, थोड़ी बहुत क्या बहुत है, क्योंकि आ, ऐसे देखते हुए आना बहुत ही दिक्कत होती है कि मतलब सोचते हैं कि अरे यार पता नहीं समझ में आएगा कि नहीं आएगा। तो चलिए आपने इतना पेशेंस के साथ आपने रखा और आपको समझ में आ गया। अब आते हैं हम दूसरे अनुप्रयोग पे, जो होता है सरल रेखीय चालक पे उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। मतलब एक सरल रेखीय चालक है उस पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करेंगे किसी भी पॉइंट्स पे। तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, उसके बाद हम देख लेते हैं।
एक बार और ले लीजिए। अब आते हैं हम दूसरे अनुप्रयोग पे। तो इसको मैं अच्छे से मिटका दूं। तो अब हम देखेंगे दूसरा अनुप्रयोग, जो कि बहुत ही मज़े से आपको समझ में आएगा। भले ही टाइम लगे पर तीनों अनुप्रयोग की एक ही वीडियो में समझ जाएंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। इस तरह ये होता है कि कभी एक वीडियो मिल गया, एक वीडियो देखने के बाद दो वीडियो मिला ही नहीं कि विद्युत क्षेत्र की दूसरा जो गॉस के प्रमेय का दूसरा अनुप्रयोग कहाँ मिलेगा, तीसरा अनुप्रयोग कहाँ मिलेगा। इसलिए मैंने सोचा एक ही वीडियो में आपको तीनों अनुप्रयोग पढ़ा दिया जाए। तो अब आते हैं हम दूसरे अनुप्रयोग में, जो होता है आयताकार चादर पर, यहाँ से लिख दे रहा हूँ, आयताकार चादर पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। तो ये हमारा दूसरा अनुप्रयोग है। तो इसमें हम देखेंगे, याद रखेंगे कि कोई भी आयताकार ये चादर है, इसमें भी वर्किंग स्टेप केवल वही पालन होगा, ठीक है। वैसे ही मान लेते हैं ये कोई आयताकार चादर है, थोड़ी सी और हम बड़े से बना लेते हैं फिगर, आपको समझ में आएगा। ये मान लेते हैं कोई आयताकार चादर है, ऐसे बना लिया, ठीक है। ये कोई आयताकार चादर है जिस पर आवेश क्या है, Q है, और इसका आवेश घनत्व सिग्मा है, ठीक है। आवेश घनत्व यहाँ पे हमने सिग्मा लिया है, उसमें हमने लेमडा लिया था, इस बात को ध्यान देना है। तो ये कोई आवेश घनत्व जो क्या है, आयताकार चादर जिस पर आवेश क्या है Q, आवेश घनत्व लेमडा है। तो जब इस पर आवेश देते हैं तो इसके चारों ओर क्या हो जाएगा, इसके चारों ओर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता उत्पन्न होगी, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। तो भैया विद्युत क्षेत्र जब उत्पन्न होगा तो इसके मान लेते हैं ये कोई पॉइंट्स है और इस पॉइंट पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो हम इस पॉइंट्स को एक बेलन के अंदर ले लेते हैं, ठीक है। अब भैया आप कहेंगे बेलन क्यों लिया था, हमने बताया ही था कि सबसे पहले तो ये बंद होता है। ये मान लेते हैं कि जो बेलन है इस चालक के अंदर है, ठीक है। इस पॉइंट्स को आपको पता होना चाहिए, ये ऐसे अंदर है, इस बात को याद रखेंगे चालक क्या है, इसके अंदर है, ठीक है। तो ये क्या लिया हमने, एक बेलन ले लिया। अब हमने क्यों बताया था कि बेलन क्या होता है, एक बंद पृष्ठ होता है और इसको काटने पर प्रत्येक सतह क्या होंगे, एक सामान्य होंगे। तो यहाँ पे आप ध्यान देंगे, जब हमने यह यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये एस वन पृष्ठ हो गया, यहाँ पे भी तीन पृष्ठ होंगे, एक एस टू, और ये क्या हो गया, एक अंदर वाला एस थ्री, ये तीन पृष्ठ होंगे। एक इधर से चादर से अंदर, जैसे मान लेते हैं इसमें कोई भी घुसाएगा, इसमें मान लेते हैं हम कोई भी घुसाते हैं तो एक इधर वाला भाग, एक इधर वाला भाग और एक अंदर जो है वो, तो अंद, पहला बाहर, इधर भी बाहर, एक अंदर का, तीन पृष्ठ हो गए। तो सबसे पहले याद रखेंगे इस पृष्ठ का क्या है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ए है, ठीक है, मतलब इसका क्षेत्रफल जो है इन तीनों पृष्ठ का क्या है, ए है। तो इस बात को याद रखना है। अब यहाँ पे थोड़ी सी बात आपको ध्यान देनी है कि ये जो तीन पृष्ठ हैं, एक एस वन, एक है एस टू और एक है एस थ्री। तो इन तीनों पृष्ठ पर जैसे हमने उसमें गणना किया था वैसे ही इसमें भी करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हम निकालना है कुल आवेश। तो यहाँ पे हम लिखते हैं सबसे पहले तो इसको आपको अपने शब्दों में बोल देना है। तो भैया आप कहेंगे क्या बोलना है, बहुत से स्टूडेंट को दिक्कत आती है, तो मैं एक बार बोल दे रहा हूँ। आप लिखेंगे कि अनंत लंबाई की एक चालक तार है, सॉरी चालक आयताकार चादर है, अनंत लंबाई की एक आयताकार चादर है जिस पर प्लस क्यू आवेश है तथा इसका आवेश घनत्व लेमडा है तथा आवेश के आवेश के चारों ओर के किसी आवेश के चारों ओर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न है, तो उस विद्युत क्षेत्र के किसी पॉइंट्स पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। इतनी बात अपने शब्दों में लिख लेंगे, जरूरी नहीं कि जो मैंने कहा वही आप लिखे, ये कोई जरूरी नहीं है। मैंने बार बार कहा है कि कोई जरूरी नहीं, इसको अपने शब्दों में जितने आप समझे हैं उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है, इसमें तीन पृष्ठ होते हैं, दो समतल एक वक्र पृष्ठीय, ये दोनों क्या है, समतल है, ये वक्र है, ठीक है, क्योंकि बेलन में दो समतल होते हैं एक वक्र होता है। तो ये सभी बात आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम इसका मान रखते हैं यहाँ पे। तो अब यहाँ पे हम लिखेंगे कुल, यहाँ पे लिखेंगे कि आयताकार चादर या चालक पर कुल आवेश, आयताकार या आयताकार चादर पर कुल आवेश, तो आवेश की इक्वल टू क्या हो जाएगा, आवेश इक्वल टू होता है आवेश घनत्व क्या है, सिग्मा है इंटू क्षेत्रफल, मतलब ए, क्योंकि यहाँ पे क्या है लंबाई और चौड़ाई, चादर में क्या होता है आयताकार जो चालक होता है या चादर होता है इसमें लंबाई चौड़ाई दोनों होते हैं। तो लंबाई चौड़ाई किसको कहते हैं, क्षेत्रफल को, तो हमने क्षेत्रफल लिख दिया। तो ये हमने सबसे पहले यहाँ पे आवेश की हमने गणना कर लिया, इसे समीकरण फर्स्ट मान लेते हैं, ठीक है। अब हमें निकालना है कुल विद्युत फ्लक्स। तो जब हमें कुल विद्युत फ्लक्स निकालेंगे तो हम लिखेंगे, यहाँ पे थोड़ी सी बात आपको लिख लेंगे, आयताकार आयताकार चादर पर, चादर में तीन पृष्ठ हैं, ये भी बात आप लिख लेंगे, तीन पृष्ठ हैं। सबसे पहला समतल पृष्ठ जो क्या है, इस कलर से लिख दे रहा हूँ, समतल पृष्ठ एस वन, दूसरा है समतल पृष्ठ एस टू, आप फिर से तीसरा लिख देंगे समतल पृष्ठ एस थ्री, पता नहीं दिखाई दे रहा होगा कि नहीं, सॉरी ये तीसरा लिख देंगे कि वक्र पृष्ठ थ्री, ठीक है, इतना बात आप लिख लेंगे। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ तीसरा क्या है, वक्र पृष्ठ, जिसे हम एस थ्री कहते हैं। तो यहाँ पे तीन पृष्ठ हैं, सबसे पहला समतल, दूसरा भी समतल और समतल समतल, ये क्या है, वक्र पृष्ठ है। तो अब हम निकालेंगे एस वन पृष्ठ पर, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले कुल विद्युत फ्लक्स। एस वन पृष्ठ से निकलने वाले कुल विद्युत फ्लक्स की गणना करेंगे तो एस वन यहाँ पे भी हम सूत्र अप्लाई करेंगे, phi E one equal to E D S cos theta होता है। तो भैया E D S cos theta होता है, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ी सी बात आप ध्यान देंगे, इस पृष्ठ का क्या है, इस पृष्ठ जो क्या है एस वन है, इसकी दिशा क्या है, मतलब ये इसकी दिशा इस तरफ है, ये क्या है, ये क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है। मतलब ये जो जो क्या है पृष्ठ है एस वन पृष्ठ, ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पर लंब है, ठीक है, ये क्या है, लंब है कि नहीं, यहाँ पे लंब है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो लंब होता है वो इसके समांतर होते हैं, तो वहाँ पर थीटा का मान शून्य लेते हैं ना, तो यहाँ पर भी ई वन इक्वल टू क्या ले लेंगे, ई डी एस कॉस शून्य लेंगे, कॉस शून्य लेंगे कि नहीं। अब यहाँ पे ध्यान देंगे phi E one equal to E, यहाँ पे आप एस वन ही लिखेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है, आपको और अच्छे समझ में आएगा, डी एस भी लिखेंगे कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको थोड़ी सी बात ध्यान देनी है, ये जो एस वन है इसका वक्र क्षेत्रफल कितना है, तो ए है ना, तो हम यहाँ पे ए लिख दे रहे हैं, और कॉस शून्य का मान होता है वन, तो वन अगर इसमें गुणा कराएगा तो वन ही हो जाएगा, तो इसको वन हम ऐसे ही समझ लेंगे क्योंकि जगह कम है। तो इसको हम सबसे पहले निकाल लिया कि एस वन पृष्ठ से निकलने वाली कुल फ्लक्स कितने हैं, phi phi E one equal to E A हो गया। अब हम निकालेंगे कि एस टू पृष्ठ पर कुल फ्लक्स, ठीक है, एस टू, अब यहाँ पे लिखते हैं एस टू पृष्ठ से निकलने वाले कुल विद्युत फ्लक्सों की संख्या आप लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लिखेंगे, तो अब हम इसके लिए क्या करेंगे, phi E two equal to क्या हो जाएगा, E S two cos theta, और थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसके लिए भी शून्य होगा क्योंकि पृष्ठ पर क्या है, लंबवत है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम शून्य रख देंगे तो क्या हो जाएगा, phi E two I equal to E A रखेंगे क्योंकि इसका भी क्षेत्रफल क्या है, ये दोनों समतल है तो इसका समतल का क्या होता है, ए होता है, तो ए रख दिया। और ये क्या हो जाएगा, कॉस शून्य इक्वल टू वन होता है, थीटा इक्वल टू अगर जीरो रखते तो वन हो जाएगा, तो एस टू के लिए भी यही निकल गया।
ये भी आपको समझ में आ रहा होगा। अब आते हैं हम एस थ्री के लिए। देखिए S two S one S two ये दोनों तो एक ही समान है ना, समतल चादर है, समतल क्या है, समतल है पृष्ठ, तो इन पर आवेश जो विद्युत फ्लक्स निकलेंगे एक सामान्य निकलेंगे ना। और ये क्या है, एस थ्री पृष्ठ पर कुल आवेश, सॉरी कुल विद्युत फ्लक्स से निकलने वाले वाले विद्युत फ्लक्स, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले कुल विद्युत फ्लक्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, phi E three equal to हो जाएगा E S three cos theta. और यहाँ पे याद रखेंगे थीटा का मान यहाँ पे क्या होता है, ये पृष्ठ के समांतर है, जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है ये एस थ्री पृष्ठ के समांतर है, क्योंकि देख रहे हैं समांतर है कि नहीं, तो जब समांतर होगी ना, जब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पृष्ठ के समांतर होती है तो समांतर में हम नब्बे डिग्री का कोण लेते हैं, मतलब यहाँ पे नब्बे डिग्री अगर लेते हैं तो याद रखेंगे, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ कि S E three equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा ई और एस थ्री, यहाँ पे क्या हो जाएगा कॉस नाइन्टी, और कॉस नाइन्टी इक्वल टू होता है शून्य, तो इसलिए phi E three equal to क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ठीक है, तो हमने क्या किया, हमने एस वन, एस टू और एस थ्री के लिए निकाल लिया विद्युत फ्लक्स। देखिए यहाँ पे हमने क्या निकाला था, एस वन पृष्ठ के लिए निकाल लिया था, फिर से यहाँ पे एस टू पृष्ठ के लिए निकाल लिया था, और यहाँ पे एस थ्री पृष्ठ के लिए निकाल लिया। जब हमने तीनों के लिए पृष्ठ के लिए विद्युत फ्लक्स निकाल लिया तो इन तीनों को हम क्या करेंगे, गणना कुल विद्युत फ्लक्स निकाल लेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं कुल विद्युत फ्लक्सों की संख्या, कुल विद्युत फ्लक्स। तो भैया कुल विद्युत फ्लक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, फाई ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, phi E one plus phi E two plus phi E three, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम मान रखते हैं तो क्या होता है, phi E equal to phi E one का मान है ई ए हो गया, तो यहाँ पे हम रखते हैं E A plus phi E two का मान क्या है, ई ए है, तो हमने रख दिया ई ए, और फाई ई थ्री का मान है क्या, शून्य, तो हमने शून्य रख दिया। अब यहाँ पे थोड़ी सी बात आपको ध्यान देनी है, ये फाई ई इक्वल टू यहाँ पे एक ई है, यहाँ पे एक ई, तो ये दो ई हो जाएंगे ना, तो दो हमने लिख दिया दो ई ए। ठीक है, तो ये हमने दो ई ए लिख दिया, ये हमें मिल गया कुल फ्लक्सों की संख्या। तो हमने सबसे पहले जो क्या निकाला था, आवेश निकाल लिया, अब दूसरे में हमने निकाल लिया कुल विद्युत फ्लक्सों की संख्या। तो अब इन दोनों को मान को हम गॉस के प्रमेय में रख देंगे। तो हम यहाँ से लिखते हैं गास के प्रमेय से। अब गॉस के प्रमेय से हम क्या जानते हैं कि फाई ई इक्वल टू होता है Q by epsilon naught. तो फाई ई का मान हम यहाँ से रखते हैं टू ई ए, और क्यू का मान हम यहाँ से रखते हैं आवेश घनत्व गुणे क्षेत्रफल। तो ये क्या है, आवेश घनत्व गुणे क्षेत्रफल, और एप्सिलॉन not का मान हमने यहाँ से पुटअप कर दिया। तो थोड़ी सी बात आपको ध्यान रखेंगे, इधर गुणा में है ए और इधर भी गुणा में है क्या ए, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो ये दोनों कैंसिल हो गए, ठीक है। हमें क्या निकालना है, हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। तो ये ई को यहीं पे छोड़ देंगे और इस टू को इधर भेज देंगे, तो यहाँ से हमें मिल गया ई इक्वल टू आवेश घनत्व बटे टू बाई एप्सिलॉन not, ठीक है। ये जो हमें मिला यही क्या है आपका जो आयताकार चादर पे जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान निकल गया, ठीक है। तो इसको आप लिख देंगे यहाँ पे प्रूफ, प्रूफ लिख देंगे, ठीक है। और ये आपकी गणना हो गई है। सबसे पहले हमने क्या किया, हमने आवेश निकाला, उसके बाद हमने कुल फ्लक्स निकाला और उसके बाद गॉस के प्रमेय में रख दिया, आपका मान निकल गया। तो सबसे पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो आशा करते हैं आपने अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये भी पॉइंट अब आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं यही कहूँगा कि देखिए अच्छे से समझेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। बाकी तो यहाँ पे समझाया जा ही रहा है, बहुत से स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनको बहुत ही कम समझ में आ रहा होगा। मैं उनसे लिए कहना चाहूँगा कि जैसे आपको समझ में नहीं आता है तो थोड़ी सी पीछे करके रिवाइज करके आप देखना और इसको बार बार वीडियो को देखिएगा, ये नहीं कि आज देख लिए तो भैया हो गया, कॉपी पेन में लिख लीजिएगा, आप बाद में फिर से देख देखने से क्या होता है कि देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा और हमेशा के लिए आपको बैठ जाएगा। और जैसे कॉपी में क्या होता है, कॉपी में देखेंगे समझेंगे तो थोड़ी सी आपको दिक्कत होगी और उसको समझने में आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, परंतु कितने आधे से एक घंटे की ये वीडियो होगी, आप देख लेंगे तो तीनों अनुप्रयोग आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो दो अनुप्रयोग हो गया। अब आते हैं हम तीसरे अनुप्रयोग पे। तीसरा अनुप्रयोग इससे भी ईजी है, बहुत ही अच्छे से तुरंत हो जाएगा, ठीक है। उसको हम समझ लेते हैं। तो स्क्रीनशॉट ले ही लिया होगा, ठीक है, ले लीजिए भी। तो आपने ले लिया होगा। तो अब हम देते हैं एक गोले पर, ठीक है, मतलब आवेशित गोलीय चालक पर हम क्या करेंगे, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करेंगे। ये तो बहुत ही इजी है, आपको बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी आपको आ जाएगा, ठीक है। ये तीसरा अनुप्रयोग थोड़ा सा इजी है, इसको हम देख लेते हैं। हम क्या लिखेंगे, गोलीय आवेशित चालक पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। तो ये हमें गणना करनी है। तो मान लेते हैं एक हमने गोला ले लिया, ठीक है, ये समझिएगा, ये हमने गोला ले लिया। आज इसकी जिसकी त्रिज्या क्या है, जिसकी त्रिज्या है आर, ठीक है, ये गोला है और गोले की त्रिज्या है आर। यदि हम इस पर प्लस क्यू आवेश देते हैं, यदि हम क्या करते हैं इस पर प्लस क्यू आवेश देते हैं, तो जब हम गोले पर प्लस क्यू आवेश देंगे, जब आवेश देंगे तो इसकी चारों ओर क्या होगा, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा ना। तो इसके चारों ओर हमने मान लेते हैं ये क्या हो गया हो, इसके चारों ओर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो गया है, ठीक है। तो ये भी एक गोला बन गया जिसकी त्रिज्या हम मान लेते हैं इसकी त्रिज्या है आर, स्मॉल are है, और इसी पॉइंट्स पे हमें मान लेते हैं ये कोई पॉइंट्स है, और इस पॉइंट्स पे हमें क्या करना है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। ठीक है, इतनी बात आपको ध्यान देनी है। सबसे पहले क्या बोला, इसको अपने शब्दों में एक्सप्लेन करना है कि हमने एक गोलीय आवेशी चालक एल लिया जिसकी त्रिज्या है आर, जिस पर हमने आवेश दिया। ठीक है, आवेश देने से इसके चारों ओर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो गया, तो विद्युत क्षेत्र की विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो गया, तो विद्युत क्षेत्र के किसी पॉइंट्स ई पे, किसी पॉइंट पर मान लेते हैं, इस पॉइंट को मान लेते हैं कोई पी है, तो आप कहेंगे इस पॉइंट पी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। इसको अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर लेंगे या बुक का भी हेल्प ले सकते हैं। ठीक है, क्योंकि बुक भी कि, कि, किसके लिए है भाई, बुक भी तो आपके लिए है ना, तो आप उसका भी हेल्प ले सकते हैं थोड़ी सी इसको। तो इसको अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ज्ञात करेंगे सबसे पहले वही आवेश, उसके बाद विद्युत फ्लक्स, उसके बाद गॉस के प्रमेय में रख देंगे। तो यहाँ पे देखिए, जो यहाँ पे ये जो गोला होता है ना, इसमें याद रखेंगे इसमें एक ही पृष्ठ होता है। गोला जो होता है, गोला में एक ही पृष्ठ होता है, और जैसे बेलन हो गया उसमें तीन पृष्ठ हो गए, परंतु गोले में एक ही पृष्ठ होता है। तो जब एक ही पृष्ठ है तो इस पर आवेश भी तो समान नहीं होगा ना, मतलब आवेश क्या होगा, क्यू ही होगा। तो आवेश का मान तो क्यू है, ये है यहाँ पे। तो आवेश को हमें ज्ञात नहीं करेंगे, हम याद करेंगे दूसरा कि आ, हम लिखेंगे गोलीय चालक पर चालक से निकलने वाले कुल विद्युत फ्लक्स, मतलब आवेशीय चालक से निकलने वाले, गोलीय चालक से निकलने वाले कुल विद्युत फ्लक्स निकालेंगे यहाँ पे। तो हमने ये लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे जब हमने लिख दिया कुल विद्युत फ्लक्स, तो इस गोले से निकलने वाले कुल फ्लक्स निकालेंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाई ई इक्वल टू होता है मान E D S cos theta. यहाँ पे कॉस थीटा रख दिया। अब आपको थोड़ी सी बात ध्यान देनी है, यहाँ पे मैं अगर इसको मान को यहाँ पे रखूँ तो ये ई हो गया, और यहाँ पे डी एस का मान क्या होगा, ये गोला है ना, तो गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है भैया, इसका मान याद रखेंगे, गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का होता है formula two pi R square, ये इसका गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का मान होता है। तो ये इसके जगह पर हम लिखेंगे, क्या रखेंगे, इसका मान रखेंगे, तो टू पाई are square हमने रख दिया। तो जब हमने टू पाई are square रखा, और यहाँ पे कॉस और थीटा इक्वल टू हम क्या रखेंगे वो भी बता दे रहे हैं। ये जो जो क्या है पृष्ठ है, गोले का वक्र पृष्ठ, ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के क्या है, लंबवत है। क्या है, लंबवत है। तो जब भी लंबवत होता है, यह देख रहे हैं ना, ये लंबवत है कि नहीं, यह लंबवत है। तो जब भी लंबवत होता है तो वो क्या बनता है, वहां पे थीटा इक्वल टू हम जीरो लेते हैं। तो यहाँ पे हमने थीटा इक्वल टू शून्य ले लिया। तो अब आपको थोड़ी सी यहाँ पे ध्यान देंगे, कॉस शून्य इक्वल टू क्या होता है, वन होता है। तो यहाँ से फाई ई का मान हमें क्या मिल गया, E two pi r square into one, तो वन का गुणा होगा तो इतना ही होगा, तो हम ऐसे ही इसको ले लेते हैं। तो हमने क्या निकाल लिया, हमने कुल फ्लक्स निकाल लिया, तो इसको समीकरण फर्स्ट मानते हैं। अब हमने कुल आवेश निकाल ही लिया है, कुल आवेश क्या है, क्यू ही, सॉरी क्यू ही है। अब हम लिखते हैं गॉस के प्रमेय से, गॉस के प्रमेय या नियम से। तो गॉस के प्रमेय में हमने क्या पढ़ा है कि phi is equal to Q by epsilon naught. अब इसका मान हम रखते हैं, तो यहाँ से इसका मान हम पुटअप करते हैं तो क्या मिल जाएगा, E into two pi r square, ठीक है, ये मिल गया। अब Q यहाँ पे Q ही है तो Q हम रख दिए, और ये एप्सिलॉन not है तो एप्सिलॉन not रख दिए। अब यहाँ पे E को छोड़कर इन सभी को हम क्या कर देंगे, इधर भेज देंगे। तो इधर अगर भेजते हैं तो E equal to क्या मिलता है, Q by two pi r square epsilon naught, ये हमें मिल गया ना। तो यही जो निकला ये क्या है, यही है आपका गोलीय चालक पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, मतलब गॉस के प्रमेय का तीसरा अनुप्रयोग आपका प्रूफ हो गया। ठीक है, तो ये आप लिख लेंगे। सबसे पहले हमने क्या निकाला इसमें, हमने कुल विद्युत फ्लक्स ही निकाले क्योंकि आवेश क्यू ही है, तो कुल विद्युत फ्लक्स निकाले, फ्लक्सों की संख्या हमने गॉस के प्रमेय में रख दिया, आपका प्रूफ हो गया। यदि इसको अगर न्यूमेरिकल के लिए थोड़ा सा इस फॉर्मूले को और हम मॉडर्न बनाएं तो क्या करेंगे, हम इन दोनों में क्या करेंगे, दो से ऊपर और नीचे गुणा कर देंगे। जब दो से हम ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ई इक्वल टू यहाँ पे दो, तो आप थोड़ी सी ध्यान देंगे, जब दो गुणा होगा तो वन अपान ये दो इसमें गुणा होगा तो चार हो जाएगा, तो four pi r four pi epsilon naught इसको हम कर देते हैं, और ये दो क्यू इधर हम कर लेते हैं, टू क्यू बाई, नहीं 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 थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, ठीक है, यहाँ पे गड़बड़ हुआ है, ये सही है, छोड़िए। यहाँ पे देखिए हमने गड़बड़ कहाँ किया, फॉर्मूले आप नहीं याद करेंगे ना तो यही दिक्कत होता है, ठीक है, हम भी भूल गए थे, ठीक है। जो गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है इसका फॉर्मूला होता है four pi r square, four pi r square होता है, ना कि टू पाई are square. तो इस बात को याद रखेंगे। तो यहाँ पे हमें फोर पाई are square रखना है तो फोर रख दे रहे हैं, यहाँ पे हमने फोर रख दिया, ठीक है, और यहाँ पे भी हमें फोर रखना पड़ेगा, तो यहाँ पे भी हमें फोर रखना पड़ेगा, तो हमने फोर रख दिया। तो अब आप ध्यान देंगे यहाँ पे, तो इसको अगर हम सीक्वेंस में करें तो फोर पाई एप्सिलॉन not को यहीं पर रख देते हैं, तो और इसको फोर पाई एप्सिलॉन not रख दिया और इस क्यू को इधर भेज दिए तो इधर हो गया, और इस आर स्क्वायर को हम इधर भेज देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर हो गया। तो यही तो अभी भी वही लिखा है, नीचे वाला ही ऊपर वाला, ये क्यू वन में गुणा हो जाएगा तो वो भी हो जाएगा, आर स्क्वायर इसमें गुणा हो जाएगा तो फिर से आर स्क्वायर हो जाएगा। तो इसलिए हमने इसलिए किया कि ये क्या हो जाएगा, वो इसका मान होता है क्या होता है, nine into ten to the power nine. अब मान रखेंगे और त्रिज्या का मान दिया है, आवेश का मान दिया है, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल लेंगे। और यही जो फॉर्मूला हमने निकाला है याद रखेंगे, यही हमने बताया था गॉस जो हमने पढ़ाया था विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना किया था, तो उसमें हमने गोले पर ही नहीं किया था विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना। अब वो यही ना है, ठीक है, तो आपको पता चल गया होगा यदि आपने देखा होगा तो। तो आशा करते हैं आपको तीनों अनुप्रयोग अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए सबसे पहली बात यह है कि बहुत ही अच्छी बात है कि अभी तक आपने रुके और बहुत ही अच्छे से आपने देखा और बहुत ही अच्छे से मैं विश्वास करता हूं कि आपको समझ में आया है। मैं यही कहूँगा यदि आपको हमेशा के लिए इसको मतलब क्लियर करना है जब तक एग्जाम ना हो जाए तब तक लिए कम से कम, तो आप इसको मतलब लगभग कॉपी पेन में अपने नोट्स कर ही लिए होंगे, नोट्स बना लिए होंगे, अच्छी बात है। उसके बाद उस नोट्स को देखते रहिए और सप्ताह या पंद्रह दिन पर आपको लगे कि हाँ थोड़ी बहुत हमको थोड़ी सी दिक्कत हो रही है याद करने में, तो आप इस वीडियो को निकालिए और पुनः से इस वीडियो को देखिए। ठीक है, भले ये एक घंटा आपका मतलब वो लगे, समय लगे, बट आपको याद हो जाएगा तीनों। मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। दूसरी बात, यदि आपको कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता है, कोई भी टॉपिक, तो उस टॉपिक का केवल नाम लिखना है यूट्यूब पर, अंत में हमारे चैनल का नाम लिख देना है, वो वीडियो मिल जाएगा। अदरवाइज यदि आप class twelfth का फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, उसका सीक्वेंस में एक एक करके टॉपिक वाइज वीडियो को पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों का लिंक दिया जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके वीडियो को पढ़ सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। अदरवाइज आपके लिए इतना मेहनत किया गया है तो एक आप अगर हमारे चैनल पर नए होंगे तो सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हो सके तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको समझ में कैसा आया, समझ में आया है या नहीं आया है। ठीक है, इससे क्या होगा कि हमें पता चलेगा कि हाँ आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है और आपने पढ़ा है। ठीक है, इससे नाम वाम देखते हैं तो अच्छा लगता है कि हाँ आपने अच्छे से पढ़ा है। ठीक है, तो आशा करते हैं आपने समझ लिया होगा और चैनल की आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हो सके तो आपको लगे कि हाँ उनके पास कोई विद्यार्थी उनके ज़रूरत है ऐसे वीडियो की, तो उनके पास शेयर भी कर सकते हैं। अदरवाइज आप मेरा सपोर्ट करने के लिए एक ही कार्य कीजिए अभी तक कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।